तो चलिए आज बात करते हैं कैलाश परवत के कुछ रहस्यों के बारे में कैलाश सिर्फ एक पहाड नहीं है, वो तो धर्ती और आस्मान को जोडने वाला एक पुल है एशिया के बीचों बीच, तिबबत के सूने पठार पर कैलाश परवत खड़ा है, देवताओं का घर कहा जाता है कि यहीं से गंगा नदी स्वर्ग से उतरी थी, जिसे भगवान शिव ने अपनी जटाओं में भर कर धर्ती को पवित्र किया था कैलाश परवत एक विशाल पिरामिड की तरह खड़ा है, जिसके चारों तरफ सो छोटे छोटे पिरामिड हैं, जो चारों दिशाओं से बिलकुल मेल खाते हैं इस परवत के नीचे दो रहस्य मई जीले हैं, मानसरोवर और राक्षस्तार, ये दोनों सूरज और चांद, अच्छाई और बुराई, हर चीज के दो पहलिवों को दिखाती हैं मानसरोवर, दुनिया की सबसे उची मीठे पानी की जीलों में से एक सूरज की तरह गोल और पवित्र है वहीं राक्षस्तार, अपने खारे पानी के साथ, चांद की रहस्य मई छटा को बिखेरती है साथ में दक्षन से देखने पर ये दोनों एक प्राक्रतिक स्वस्थिक बनाती है एक ऐसा चिपन जिसकी शुरुवात आज भी एक रहस्य है ये पवित्र परवत जिसे आज तक किसी इंसान ने नहीं छुआ, एक आकाशी पहेली बना हुआ है सदियों से खामोशी से सब कुछ देखता हुआ ये परवत हमें अपने भीतर के ईश्वर की एक जलक पाने के लिए बुलाता है